हालो वीवर स्वभाई क्या मों आछें, वल्कम बैक टू माई चैनल जोदियो एक्टा ओर वीडियो तार पूर आपना देर शेयर कोड़छी आजके ये वीडियो ते आपना देर के दाखाबो आपना जेटा जानी जे डायनोसर की भावे एलो, की भावे एवल्येशन होलो, की भावे बिलूप्त होलो शे पूरो एक्टा 3D वीडियो एटा कोलकाता साइनसी ठेके कैपचार करा तो शावाइब पूरो वीडियो टाद एक बेन एबंग जारे नोतूर आचें आप मुश्य साब्स्ट्राइब कोड़ें जाले एंजोए कोड़ें केते लिंकी चासो साथ करोर वर्ष पहले प्रचंद धून के पवंदर से हमारे सोर जगत का चिन हुआ धेरे धीरे प्रीथ में शिकल होने लगी बहुत सारे कैस पाहर निकलने लगे और पितरे के चारो और वायों अंडल के लोग में छावे फिर इन गैसों ने बजली की करण और पातनों की करण से मिलकर एमॉन और आसिट का निर्मान किया पर सारे तेन सु करोर वर्ष पहले प्रथम एक कोशी की चीज़ की रचना हुए पर तोसो असब करोर वर्ष पहले स्ट्रम्पाटर राइट ने प्रकाष संट्स्रेशन कर वारा वायों में गजल ने 아 kg को मोट किया अ ओ teaspoon के स्टर्म न गेमदिध्र मेरेंटर वृत्ष्छे से एक सुपेस करूल बश्च मेगले एक से अधिक नियुत्रियस वाले बहुत कोशे की जीव का जबन हुआ इस क्रुमीक विकास से ही प्लाटवॉर्ण, जलेफिश, स्टारफिश, नौटी लॉइट से सागर पारूटा सागर के किनारी वाले अंचल में पौधे लेणाने लगे वह अग तेजे से बगल प्रजातियों की गल मचलिया विकसित हुई यहाँ जो पुशाली मचलिय निकर लिये, उसका नाम है डांटिय आस्टस इसके बार हमारा मुकाम होंगे डिवोनियों, कार्बोनिफेरस और अर्वियन दूक जिसके वोक्या और जटनी जीज़न रूट थे तुमेटरों और स्टूट उड़स तेका रप्रजान अंचलिया लगवद प्रेटर स्करों वर्ष कहले ग्लाती पर प्रेट पोधों का चन्ग हुआ, जो प्रते गए पर्थे गए वो ख्रया चंगलों में उदल गए प्रेटरों प्रेटर प्रेटरी प्रेटर एवन एक प्रस्टीवा जैसे उदले चर्प्राणियों का आधिर भाव हुआ, सरस्रिप जैसे स्थमपाई डायनेटरों प्रपठ हुआ, जिसके पीट पर नगों के पाल की तरह एक अंग था, जो तापको मेंध्रत रखनी में इसके बिशेस्ताएं कुट्टे से बहुत मिलते थी, प्राए एक मुइटर तक पंध वैदाने में सक्षन कामच जलता जाता ट्राइटर फ्लाई साथ ही तो जिते, बेगों एवन अच्छों प्रथवी के चारों प्रेट रह थे, धरती में पाए जाने वाले अधिकारश को में ही कारवोडी फेरस युक के लध पौधे से उत्पन हुए थे, जो कि धरती के अंदर तप गए थे, और दिनों प्रथवी के एक तिहाई हिस्से में एक मात्र महादेश था, जिसे पैंच या कहा जाता था, जल्वाईन करू रहती थी, दो भाग पर प्राग्यात लहासि मात्र मात्र मोड़ प्रांग अबगम से शरभ चेलिए, शायक चले टान सुआसु कि विछाइची हो, ने खिराईची हो पारी च्छाबग में टेंगे विछाल सोवाइस, दिल्प्राइच कादे तस दिल्पक्त, जब तक में टुक्त स्नाची जिले लेकाट, प्रिकू चलेश हो। में दक कछने और लंगर बचो का चंग लगों पाइस Mmm पाङस्के नबाईची मेगजोड्स को रो चबूजे से अधरा का क्विजी जड़्स से नहीं लेकिते को दूजिए और दायो सूग्या दाय रिए हादा एक इतना प्राइ बैस करोर वर्ष पहने के लिए दूस और अकार इवाग मांके थे और ध्रके के कोई कोई में अलुके थे इसने जलबाईयों के अनकुल खुद को खा लिया था इसने से कुछ तो किरहरी की दरख पहने के लिके थे और कुछ तुम्रा कुण वाइस खाथियों जितने भाड़ी थे कच चार पहरों से चल बेते तो सियवत पाइस तो पहर वाले प्रहनोस ओड़ी रेखियोसारस की लंबाई को प्राई थे इस मिटर थी जो की एक पैनस गोट की लंबाई जितनी थी अर्टार बजन पिचर्टर तंथा सरसर आकाश और सागर में भी ज्छागे थे इस औरस संधर में रहते थे सबसे प्राजी में परिसर योटे मोट पड़ाम हवामें होते थे इन इभड़र सी आचित रल्टार उक्याश दरॉबा झालि पुछे लगद टच्छे लीचि का सान्पच च्छे लागाँ जिवाश की फिड़िक हुट भी वेडिर लुटते कीजित्व पिछंत शेधिय गुट्ट की जैसे की की जिएकि तूर्ग्स लाईपिस्खड्सेव गयुटते हुट्स तैमुटते हुट सभालिपस वोग इस जूख की खास नहीं जाना है अगले दस करूब वशूबत याने चरासिक के अंके जरल से क्रेटेशियस युख का पथल चरण तक तानसों के लिए स्वर्मिंग युग रहा ज़वाइं में नमी की मौजूदकी से फुद्वी बेख पौथों से भर उठी नहीं पैंशिया महादेश खंडित होने के कारण भारत एशिया की और खिसट में लगा था महादेशिय प्लेटों में हर्चल होने से ज्वाला भुखी के रूप में लावा निकलने नहीं थी इसके परस्वल आए भोकंप से विभेल भौगोडिक आकार एवर आकर प्यान दर्वित हुई स्पाइनोसारस की पीट पर नोका के पाल की तरह एक अंख हुआ करता था जिससे वो अपने शरीर के ताब को इंद्रत करता था वेलोसराप्टर, गैली माइबस, एवन ओविल राप्टर जैसे छोटे टाइनोसार तो ओविंविक के देज धावा को की तरह तोड सकते थे पैरस और उलाफस और कोरिधुसारस के स्थर पर कलगी होती थी करेवर पांच मीटर लंग पे पंख वाले, टेरो नॉड़ों और में इवन पिसल्मे में माहिए थे सल्मे में विचे कर लगी पर अधिकर लगी पर अधिकुष टाइनोसार जैसे के थ्राइसराप्टोस और अंकिलोसारस शाह कहारी थे लोरेसिया और कुटवारा नाम के दो फुखेंट महादेश में रुपांतरित हुए एवन समत्रे गर्ण के कढ़ोल आवराण से लोकी एवन पर अन्य परवत्स्रेनिया देमित हुए खिली में रुपांतरित हुए और रुपांतर सा कावर कोजित हुए अजय होगी थे आई दो कुड़ा करेंगे दोड़ा में दुटतरु दो मुध्य रेखा की पास आपवा में उश्रता बनी रही पर उतों नदिया सूखने लगी थी एवं जंगल कल्प मुने लगे थी एक आंध बहादेश में जीव चन्तों का विकाद स्वतंद्र रूप से शुरू हुआ सबसे पहले पुष्प वाले पौधे धर्ती पर विकसीद हुए एवन परागन के लिए केट पदंगों के साफ संपर्ख स्थापित हुआ वे तेजी से धर्ती पर पढ़ने लगे इसी समय पहली बार धर्ती पर सापों का चल्ब हुआ डाइनोसार में सबसे भयंकर था टेरानोसारस रेक्स भूस्थर पर इसका ही रास चलता था यह प्राइब 12 मीटर लंबा यानि दो मंदिला मकान के आकार का था इनके हमले से बचने के लिए शाकाहारी अंकिलोसारस अपनी पूच के मुदकर का इस्तवाल करते थे सबी डाइनोसार प्राइसारी छे करोर वर्ष पहले ही दोप्त हो चुके थे अगर क्यों एक अनुवान के अनुसार एक बहुत बड़ी ग्रही का प्रद्वी से चाटक राई जिसके फुल्स वरूप उत्वन धोन के विशाल मेह ने हजारों वर्षों तक सोरज के किर्णों को धर्दी पर पहुँचने से रोप दिया था फुल्स वरूप रशालकाई डाइनसोर को पजलात आहार नहीं मिला और भी वरूप के कारण बारे गए मौसम के बुष्टे मिजास पर फुल्टाबाद के कारण अख्मों हो गये धान करक्स पच्छीस करोड़ वर्षों तक प्रद्व के वुकूमत तुने अकल्प में नए जी जोग पढ़ना गता है आई देखने समय के साथ दाइटीन, मौरिट पेरियो, दिविंट पेरियो, दान पेरियो और एंजोल स्पम का कैसे लिखा से दानोस और के विलब्ध होने के बाद दो स्थर पर स्थनपाई प्राणियों का आधिपत्य शुरू हुआ वर्यात मात्रा में अगर उत्लब्ध होने की कारण छोटे छोटे स्थनपाई प्राणी बड़े आकार में बदलते गए इसी समय बड़े बड़े शाकहारी एगर मासाहारी स्थनपाई प्राणी गरतिपन नदर आने लगे विश्वा के दो हिस्से जोंगल से हरे भरे हो गए हाथी के पूरवज द्रानो धैरियम और घोर के पूरवज यो हिपस की उत्वत्ती हुई जो आज के हाथी और घोरी में रुपांतरित हुए लेमूर तोसियर जैसे प्राइवीट भी इसे नियुक में पैदा हुई खोखले अस्थियों बादी आज के दिनों की पक्षी इन हितनों जन्मे थे दाना ट्राइमा जैसे बारे एवं उन्मीन अक्ष्ण पक्षी और जग्रों में रते थे जहां मासाहारी बड़े इस्तनपाई प्रानी नहीं दूते थे एक एवं अंदरों का जन्म लगवक एक करोर वश पहले हुआ था इस समय ही आदिम मनुश्यों का भी आनिर्भाव हुआ जैवायों में शेतलता आने लगी थी एवं ध्रूमों पर बुर्व की जादवें बिच गई थी आज़े आप चाहते हैं चत्र प्रवें को की चलवाई की उधर प्रवक के बारे में और श्मुतियों में पर बेहें उच्छे को जोगों प्रवें के लंबे इतियास में चांके तो ऐसे कई मौके रहे हैं जब उत्री को लार्थ के अधिकांश हिस्से बर्व की जादरों से ठक गए थे जो आई सेज के नाम से जाना जाता है हम आज ऐसे ही एक आई सेज में रह रही है जो 20 लाक वर्ष मेरे शुरू हुआ था प्रवेंदा गेंगे प्रवेंदा स्तरवाई और कस्तुरे कायों ने अपने शीर के रूम की सहायता से शीतर जलवाईं के साथ तान में बैठा दिया था पुष्ट कुवथ आगार की खोल लुबा गिने पोटोडान जैसे विशार्ट आर्मतिलों भी उन दिनों मौजूद थे सबर तूथ वाले पाग और विशार्ट सिंग वाले एरण जंगरबे शान से बचरण करते थे संदा वता सारे के दाज से मास को चीज में फार देने की अर्चन की कारण ये समय के साथ विलुप्त हो गए नहीं दानव आकार के हेरण इंसत जानवरों से बचने के लिए तेजी से नहीं भाग सकते थे फल्सवर्ण बेभी ओचल होते गए इस समय से ही आधुनिक मारव का क्रमिक विकास शुरू हुआ और विश्वर्ण का इस्तंपाई प्रणी गिंदे धीदे मिलुप्त होने लगी अपने अनुपवों को यादगार बनाने के लिए दुबारत आप सब जरूर आए साइंस सिटी में प्रौर्ण का में झीदेगा जगी टूर्ण का झाल आए तक में प्रूर्ण आए थीदेगा मझाए लिज़ बनेख़ों के श्वर्ण टूर्ण प्रूर्ण को तक प्रूर्ण कि अवड़न